बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो meen rashi के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। योजनाबद्ध तरीके से कार्य करते हैं तो आपकी योजनाएं सफल होंगी, आप आगे बढ़ेंगे, प्रगति करेंगे, प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। बहुत दिनों से चिर प्रतीक्षित कार्य अच्छा होगा, रुका हुआ धन प्राप्त होने की संभावना बन रही है। निवेश, अगर पूंजी निवेश करते हैं शेयर में या प्रॉपर्टी में या गोल्ड में, तो निवेश आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। भाग दौड़ बनी रहेगी, व्यस्तता रहेगी, विघ्न बाधाओं के साथ कार्यों में बड़ी सफलता मिलने की संभावना बन रही है। यदि आज आप शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आज आप असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर हो सकते हैं, एचओडी हो सकते हैं, वाइस चांसलर हो सकते हैं, टेक्निकल कॉलेज खोल सकते हैं। टेक्निकल एजुकेशन में अगर आप पूंजी निवेश करते हैं या व्यापार करने सोचते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, तनाव न पालें। उपाय क्या करना है, दुर्गा सप्तशती के सिद्धि कुंज का स्त्रोत का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। और आप क्या करें कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करें और पीली वस्तु का दान करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 10 July 2024, दिन है बुधवार, चतुर्थी तिथि है, मघा नक्षत्र है, व्यतिपात योग है, विष्टिकरण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के तीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के इक्कीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह नौ बज के बाईस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को सात बज के इक्कीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा सिंह राशि में। आज कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है कार्य करने के लिए, इसलिए कोई भी नया कार्य शुरुआत करने से बचें। और आज का राहु काल है दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट से लेकर के अपराह्न दो बज के दस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है सिंह राशि में, तो जो सिंह राशि के जातक हैं वह अपने को पूरी एनर्जी के साथ समर्पित भाव से कार्य करें। आज आपके जो बहुत सारे कार्य पेंडिंग है, रुका हुआ है, पाइपलाइन में, सारे कार्य आपके संपन्न होंगे। सरकारी नौकरी मिल सकती है, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। अपनी पूरी टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर के कार्य करने की जरूरत है। आज आपकी सफलता राह दिख रही है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई भी कार्य न करें और आज नए कार्य शुरुआत करने के लिए शुभ मुहूर्त नहीं है, तो आज कोशिश करें कि कोई नई डील, कोई नया कार्य या स्टार्टअप इत्यादि न करें तो बेहतर है। यात्रा दिशाशूल में करने से परहेज करें। दिशाशूल में यात्रा करना शुभ नहीं माना जाता, लेकिन लगता है कि यात्रा अपरिहार्य है, करना ही करना है, तो आप क्या करें, पहले से पूर्व निर्धारित अगर आपकी यात्रा है तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के कार्य करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम बुंग बुधाय नमः, या अगर आप नहीं पढ़ पा रहे तो बोल दीजिए ओम बुधाय नमः।
अगर ये भी नहीं कर पाते हैं तो ओम गंग गणपतये नमः, इस तीन मंत्र का कोई भी एक मंत्र पढ़ सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति ठीक नहीं है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, नमनेस है, शोल्डर पेन हो रहा है और तमाम तरह की लगता है कि परेशानी है, नर्वस सिस्टम आपका डाउन हो रहा है, लगता है परेशान है, ऐसे परिस्थिति में इस मंत्र का जप करें, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में जा रहे हैं, आपको सफलता प्राप्त करने के लिए गणेश जी के मंत्रों का जप करते हुए और हरे रंग का एक रुमाल ले लीजिए, निकलिए, आपको बड़ी सफलता मिलेगी।